जैसे कि झारखंड के अंदर आप सभी लोगों को मालूम है कि अभी झारखंड के अंदर कई तरह की योजनाएं शुरू किया जा रहा है, जिसमें कि दोस्तों कुछ ही महीना पहले झारखंड सरकार के द्वारा मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना स्कीम लाया गया था। ये योजना अभी तक चल ही रहा है, जिसमें कि सभी महिलाओं के खाते में दो दो किस्त का पैसा आ चुका है। उसके बीच में एक और नया योजना जारी किया जा रहा है, जो कि बीजेपी के द्वारा यानी भाजपा सरकार के द्वारा लाया जा रहा है, वो भी झारखंड राज्य के अंदर। दोस्तों मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना का टक्कर देने के लिए बीजेपी सरकार के द्वारा gogo didi yojana लाया जा रहा है। और दोस्तों इस gogo didi yojana के अंतर्गत सभी महिलाओं को लाभ मिलने वाला है। हमें सभी महिलाओं को यहाँ पर लाभ मिलने वाला है, यानी जन्म से ही मिलना स्टार्ट हो जाएगा। इन महिलाओं की अगर बेटी पैदा हो जाती है तो उसका जन्म से ही लाभ मिलना स्टार्ट हो जाएगा। कि प्रत्येक महिलाओं को हर एक महीना दो हजार एक सौ रुपया इस योजना के अंतर्गत दिया जाने वाला है। में हम कंप्लीट जानकारी आप लोग को देने वाले हैं कि gogo didi yojana kya hai, इस योजना में किन लोगों को लाभ मिलने वाला है, कैसे आवेदन होने वाला है, इस योजना में फॉर्म अप्लाई करने के लिए आपके पास क्या-क्या डॉक्यूमेंट आईडी प्रूफ होना चाहिए और कैसे आपको लाभ मिलने वाला है, कब से अप्लाई होना शुरू हो जाएगा। वीडियो के अंदर हम कंप्लीट जानकारी आप लोगों को देने वाले हैं, तो वीडियो को आप लोग एंड तक जरूर देखिए, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाली है। तो अभी तक हमारे इस वीडियो को लाइक नहीं किए तो एक प्यारा सा लाइक भी कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। मैंने एक आर्टिकल के माध्यम से आप लोगों को बताने वाले हैं कि gogo didi yojana kya hai, इसमें क्या लाभ मिलने वाला है। इसमें दोस्तों मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं, ताकि इसमें कोई भी स्टेप मिस ना हो जाए, इसलिए आर्टिकल के माध्यम से आप लोग को दिखा रहे हैं, वो भी बिल्कुल लाइव प्रूफ के साथ। इसलिए आप लोग इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो सबसे पहले यहाँ पर देखते हैं लिखा हुआ है gogo didi yojana jharkhand महिलाओं को दो हज़ार एक सौ रुपया प्रति माह यहाँ पर मिलने वाला है, जो कि बीजेपी की gogo didi yojana है, जो कि मैंने पहले ही आप लोग को बता दिया था कि gogo didi yojana kya hai. तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर आर्टिकल में लिखा हुआ है, जिसमें कि यहाँ पर लिखा है कि gogo didi yojana को झारखंड भारतीय जनता पार्टी यानी बीजेपी पार्टी के द्वारा लाया जाएगा। इस योजना को झारखंड में चल रही मैया सम्मान योजना के जवाब में भाजपा लाने जा रही है। कब से इसका आवेदन होगा, चलिए इसको हम नीचे आप लोगों को बताने वाले हैं। साथ ही साथ में दोस्तों यहाँ पर पेपर का कटिंग भी मेंशन किया गया है, जो कि इसमें भी लिखा हुआ है भाजपा की सरकार बनने के पहले माह से महिलाओं को देंगे इक्कीस सौ रुपया प्रति माह, जो कि यहाँ पर लिखा हुआ है। तो बात करते हैं झारखंड gogo didi yojana kya hai. तो यहाँ पर इस पेपर में पूरा मेंशन किया गया है, जो कि दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है कि झारखंड में महिलाओं के खाते में हर महीने एक हज़ार रुपये भेजे जाने की हेमंत सरकार की मैया सम्मान योजना के मुकाबले भाजपा gogo didi yojana लाने जा रही है। हेमंत सरकार द्वारा 18 वर्ष से ऊपर की सभी महिलाओं को लाभ पहुंचाने की योजना से एक कदम आगे बढ़कर भाजपा अपनी योजना बालिका के जन्म के साथ ही मां और बेटी दोनों को सम्मान राशि देने का करने जा रही है। कि दोस्तों हेमंत सरकार के द्वारा जो मैया सम्मान योजना लाया गया है उसमें भी 18 साल से 50 साल की उम्र वाले महिलाओं को एक एक हज़ार रुपया दिया जा रहा है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर बीजेपी के द्वारा जो गोगो दीदी योजना लाया जा रहा है उसमें से सभी महिलाओं को इक्कीस सौ रुपया प्रति महीने मिलने वाला है, जो कि उसके बालिका के जन्म के साथ ही माँ और बेटी दोनों का यहाँ पर राशि मिलने वाला है। वही चीज़ यहाँ पर बताया गया है। असम के मुख्यमंत्री और झारखंड भाजपा के सह चुनाव प्रभारी तो विश्व शर्मा ने कहा कि इस महीने भाजपा की ओर से जारी होने वाली घोषणा पत्र इस योजना का प्रमुख से उल्लेख होगा। उधर मंगलवार को केंद्रीय कृषि मंत्री भाजपा के झारखंड चुनाव के प्रभारी शिवराज सिंह चौहान ने भी गोड्डा में सभा को संबोधित करते हुए कहा कि राज्य में भाजपा की सरकार बनी तो लाडली बहनों को प्रति माह इक्कीस सौ रुपया मिलेंगे। बता दें कि गोगो संथाली भाषा का एक शब्द है, यानी कि दोस्तों यहाँ पर जो gogo didi yojana का नाम जो रखा गया है तो गोगो का मतलब यहाँ पर देखते हैं मेंशन किया गया है कि गोगो संथाली एक भाषा शब्द है जिसका अर्थ माँ होता है। हालांकि योजना के नाम पर अभी मंथन चल रहा है, नाम में बदलाव की भी संभावना हो सकता है। यानी कि दोस्तों गोगो दीदी जो योजना का नाम है ये नाम बदलाव भी हो सकता है, ठीक है। उसके बाद है कि असम के मुख्यमंत्री और झारखंड के भाजपा सब चुनाव, यानी कि दोस्तों यहाँ पर सभी चीज़ मेंशन किया गया है, जो भी इंपॉर्टेंट हमें लगा वो मैंने आप लोगों को बता दिया। अब दोस्तों हम ये भी बात कर लेते हैं कि gogo didi yojana और मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना में क्या अंतर है। देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है gogo didi yojana कौशल विकास और उद्यमिता के माध्यम से वित्तीय स्वतंत्रता पर ध्यान केंद्रित करती है। और वहीं अगर मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना के बारे में अगर बात किया जाए तो मुख्य रूप से महिलाओं को, विशेष रूप से माताओं को समाज में उनके योगदान का मान्यता देते हुए सहायता प्रदान करती है, ठीक है। दोनों का यहाँ पर अंतर दिया गया है, जिसमें कि दोस्तों मैया के समान योजना में अगर आप देखते हैं तो 18 से 50 वर्ष की महिलाओं को दिया जा रहा है, जो कि मैंने आप लोगों को पहले भी बता दिया है। और इसका देख सकते हैं यहाँ पर लागू भी कर दिया गया, यानी लाभ मिल रहा है। gogo didi yojana जिसमें लाभार्थी अगर आप देखेंगे तो माँ और बेटी दोनों होने वाला है, जिसका राशि यहाँ पर इक्कीस सौ रुपया प्रति माह मिलने वाला है। जन्म से ही लागू हो जाएगा बच्चे की। योजना अक्टूबर के महीने में स्टार्ट हो जाएगा, लेकिन किस डेट में होगा आगे भी यहाँ पर मेंशन किया गया, ये भी मैं आप लोग को बताने वाले हैं। करते हैं कि gogo didi yojana में मिलने वाले लाभ, यानी क्या क्या इसमें लाभ मिल सकता है। तो gogo didi yojana में देख सकते हैं कि राज्य की महिलाओं तथा बेटियों को हर महीने ये मिलने वाला है। साथ ही साथ में योजना का लाभ झारखंड के प्रत्येक गरीब परिवार की महिला बेटी आवेदन कर लाभ ले सकती है। जन्म के साथ ही मिलेंगे समान राशि, भाजपा के संकल्प पत्र में होगा उल्लेख। दीदी योजना के अंतर्गत मिलने वाले लाभ महिलाएं आत्मनिर्भर होकर समाज में जीवन यापन कर सकती है। योजना के अंदर जारी की जाने वाली राशि डीबीटी के माध्यम से महिलाओं को बैंक खाते में सीधे ट्रांसफर किया जाएगा। करते हैं कि अब कौन से माँ बेटी बहनें यहाँ पर अप्लाई कर सकती है उसके बारे में यहाँ पर दिया गया है, जिसमें कि दोस्तों इस योजना का लाभ झारखंड राज्य की बेटी या माता आवेदन कर सकती है। उसके बाद है इस योजना का लाभ बेटियों को जन्म से मिलना शुरू हो जाएगा, माँ और बेटी दोनों को मिलेगा। अगर महिला के परिवार को वार्षिक आय तीन लाख रुपए या उससे कम हो तो वो आवेदन के लिए पात्र है, यानी आवेदन कर सकती है। महिला के पास खुद का बैंक खाता होना बहुत ही ज़रूरी है, जो आधार से लिंक होना लाभ के लिए पात्र नहीं होगा। यानी कि अगर आपका आधार से लिंक नहीं होता है तो आप इसका पात्र नहीं होंगे और आप ही का और यहाँ खुद का ही खाता होना चाहिए। ऐसा नहीं कि जॉइंट खाता हो या फिर अगर अपने गार्जियन का देना चाहेंगे तो ये पॉसिबल नहीं है। अगर महिला झारखंड राज्य के मूल निवासी है तो वो भी इसमें आवेदन कर सकती है, यानी झारखंड वासी होना ही ज़रूरी है। अगर परिवार के परिवार का कोई सदस्य सरकारी नौकरी कार्यकर्ता है या आयकर दाता हिस्सा में आते हैं तो उस परिवार की महिला इसमें आवेदन नहीं कर सकती है। कि गोगो दीदी योजना आवेदन कब से शुरू होने वाला है, तो देख जो आवेदन स्टार्ट होने वाला है देखते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है आवेदन अक्टूबर 2024 महीने में शुरू किया जाएगा, ताकि नई सरकार बनते ही यानी भाजपा की सरकार बनते ही इस योजना का किस्त आप सभी के बैंक खातों में भेजा जाए। यहाँ पर आप लोगों को क्लियर हो गया कि ये योजना अक्टूबर के माह में शुरू होने वाला है, लेकिन अभी कंफर्म नहीं हुआ है। अब हम बात करते हैं कि दोस्तों इस योजना का लाभ लेने के लिए आपके पास क्या-क्या डॉक्यूमेंट आईडी प्रूफ होना चाहिए। यहाँ पर देखते हैं मेंशन किया गया है, आधार कार्ड होना चाहिए, राशन कार्ड, निवास प्रमाण पत्र, आयु प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र, बैंक पासबुक, जाति प्रमाण पत्र, पासपोर्ट साइज फोटो और मोबाइल नंबर यहाँ पर होना बहुत ही ज़रूरी है। इसी तरीके से मैया सामान में भी डॉक्यूमेंट लाया गया था, लेकिन बाद में बहुत सारे डॉक्यूमेंट को हटा दिया गया है। अभी सिर्फ तीन चीज़ लग रहा है जो कि आप लोग को अच्छे से मालूम है। हो सकता है कि इसमें भी कुछ डॉक्यूमेंट हटा दिया जाएगा, क्योंकि ये सभी डॉक्यूमेंट बहुतों के पास अवेलेबल नहीं होता है। अधिकतर अगर आप देखेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा Aadhaar card, ration card, bank passbook यही सब आपको मिल जाता है। तो हो सकता है कि मेरे हिसाब से, मेरे अनुमान से यहाँ पर जो आय प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र जो मेंशन किया गया है, हो सकता है इसको हटा दिया जाएगा। कि इसका फॉर्म कहाँ से मिलेगा, कैसे आपको दिया जाएगा, कि आपको ऑनलाइन आवेदन करना है या फिर ऑफलाइन होने वाला है। यहाँ पर ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों उपलब्ध होने वाला है। साथ ही साथ में दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि कैसे आवेदन करना है, तो यहाँ पर वही चीज़ मेंशन किया गया है कि यहाँ पर आपको ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों देखने को मिल सकता है। हालांकि इसका ऑनलाइन प्रक्रिया तथा इस योजना को आधिकारिक तौर पर लागू नहीं किया गया है। इस योजना का ऑनलाइन आवेदन अक्टूबर से होने वाला है, जो कि मैंने आप लोगों को बता दिया है। और साथ ही साथ में यह भी किया गया है कि इसका पहली किस्त भाजपा की सरकार बनती है झारखंड में तो मिलेगा ही, तो यहाँ पर ये मेंशन किया गया है। दोस्तों जैसे ही गोगो दीदी योजना स्टार्ट हो जाएगा फॉर्म अप्लाई करने का, वैसे मैं फिर आप लोगों के साथ वीडियो लाएंगे। तो बस यही इन्फॉर्मेशन आप लोगों को देना था कि gogo didi yojana kya hai, कैसे आपको फॉर्म भरना है, क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे, सारी चीज़ें मैंने आप लोगों को वीडियो में मेंशन कर दिया। अगर वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आए तो लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर।